दिल्ली में खेले गए दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराकर सीरीज में दो शून्य की बढ़त बना ली है। मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में दो रन बनाए थे। इसके जवाब में भारत ने दो सौ बासठ रन बनाए। दूसरी पारी में ऑस्ट्रेलिया की टीम 113 रन पर ही सिमट गई और भारत के सामने 115 रनों का लक्ष्य रखा। टीम इंडिया ने इस लक्ष्य को चार विकेट खोकर हासिल कर लिया। मैच में रवींद्र जडेजा पहली पारी में तीन विकेट और दूसरी पारी में सात विकेट, कुल दस विकेट लेकर प्लेयर ऑफ द मैच बने। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मैच दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में समाप्त होने के बाद BCCI ने भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 17 मार्च से शुरू होने वाली तीन मैचों की एकदिवसीय श्रृंखला के लिए टीम की घोषणा कर दी।